Prashant Kishor जी मोदी पर नहीं बोल रहे हैं। अगर वो पार्टी बनाए हैं तो सत्ता के खिलाफ न बोलेंगे तब न। किसको हटा करके उस सत्ता में कह रहे हैं कि हम बिहार में सत्ता में आना चाहते हैं, किसको हटा करके? माले को, माले सत्ता में है। सत्ता में अगर आपको आना है तो मोदी के खिलाफ आपको बोलते नहीं देख रहे हैं, नीतीश बाबू के खिलाफ बोलते नहीं देख रहे हैं। तो इसे बिहार की जनता मूर्ख है, नहीं समझ रही है कि आप किसके लिए काम कर रहे हैं। आप भाजपा के लिए काम कर रहे हैं। पहले भी आपने काम किया था, आप नारा बनाते थे, चुनाव जिताने का टेंडर लेते थे। उड़ती चिड़िया को हल्दी लगाने वाला बिहार है। और इसलिए आप आइए, रूप बदल करके भाजपा के एजेंट बन करके जो आप आए हैं तो आइए, समझ में आ जाएगा। दो हज़ार पच्चीस है, पहला बार आप चुनाव में उतर रहे हैं, आइए पता चल जाएगा। अंचल में कागज़ है, नकल निकालने जाएंगे तो आपके पास जो रिकॉर्ड रूम है जिला का, उसमें कागज़ है। और दूसरी चीज़ है कि कुछ कागज़ हमारे पास है तो लिखा हुआ है कैथी भाषा में, अनुवाद कौन करेगा हिंदी में? आपके पास है आदमी? उर्दू में के जगह लपटुआ उर्दू लिखा हुआ है, कौन अनुवाद करेगा? हम अनुवाद करा के लाएंगे, विश्वास कीजिएगा। तो आपके पास अनुवादक है नहीं, आपके पास रिकॉर्ड है नहीं, हम कागज़ ले आएंगे तो मिलान किससे कीजिएगा? ये जाहिल नहीं है तो क्या है? कर्नाटक के सिलेबस में इन लोग पढ़ा रहे हैं अंग्रेजी में, गरीब गुरबा लोग कम पढ़ा लिखा है, जो अनपढ़ रह गया है, मुसहर, बींद, गरीब और जातियों के लोग, तो ये सरकार की तौहीनी है कि उनकी तौहीनी है?
नमस्कार, Live Bihar देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं स्नेहा गुप्ता। आपको बता दें, इन दिनों बिहार की राजनीति काफ़ी ज़्यादा गर्म है और इस बीच तेजस्वी यादव पर लगातार सत्ता पक्ष के लोग कटाक्ष करते हुए नजर आ रहे हैं। जहां एक तरफ दिलीप जायसवाल ने उनको सीधे तौर पर महाजाहिल कह दिया, तो दूसरी तरफ अगर हम प्रशांत किशोर की बात करें जो दो अक्टूबर को अपनी पार्टी का गठन करने जा रहे हैं, उन्होंने उन्हें नौवीं फेल कह दिया। हमारे साथ बातचीत करने के लिए माले विधायक रामबली यादव सीधे जुड़ेंगे। कैसे देख रहे हैं पहले इस बयान को?
अब इस बयान को हम क्या देखेंगे? ये सब बयान वीर लोग हैं, हैं? मोदी जी क्या डिग्री जो है दिखाने के लिए मांग उठी थी, हैं?
जी
मोदी जी ने खुद ही मोदी जी के विषय में है कि भाई वो जो है कहाँ तक पढ़े लिखे हैं, तो हम कह रहे हैं कि सब लोग जो हैं खुद जाहिल हैं और इसलिए जाहिल की बात ये लोग करते हैं। हम पूछना चाहते हैं कि बिहार में जो सबसे ज़्यादा वोटर हैं, ये सब अनपढ़ लोग हैं, तो ये भाजपा जदयू के नज़र में तो ये सब जाहिल ही लोग हैं ना, तो इनके पास वोट मांगने क्या ले जाते हैं? मान लिया कि कोई आठवां पास है कि कोई सातवां पास है, लेकिन बिहार में अगर साक्षरता की दर देखा जाए तो बिहार में जो गरीब गुरबे लोग हैं, जो मुसर जाति के लोग हैं, जो बिन जाति के लोग हैं और लोग जो गरीब हैं, तो उनकी शिक्षा क्या है?
तब तो ये पूरा जो कम पढ़े लिखे लोग हैं उनका मजाक उड़ा रहे हैं ये। तो हम कह रहे हैं कि ये जो बात ये कर रहे हैं तो ऐसी बात नहीं है। अब सोशल मीडिया के माध्यम से पूरे बिहार के गरीब दलित सारी बातों को सुन रहा है। ये कोई व्यक्ति कोई नेता को नहीं बोल रहे हैं, पूरे गरीबों को बोल रहे हैं कि ये जाहिल हैं लोग। तो हम कह रहे हैं कि अपमानजनक बात है, इनको तो कम से कम माफ़ी मांगना चाहिए किसी के विषय में। कोई सुंदर है, कोई कुरूप है, कोई गोरा है, कोई काला है, कोई कितना पढ़ा लिखा है। सवाल है कि उनकी डिग्री, हम लोग तो कह रहे हैं कि मोदी जी की डिग्री दिखवा देना चाहिए, कई बार लोगों ने मांगा है, जिसके वो बहुत प्रशंसक लोग रहे हैं। और इसलिए हम कह रहे हैं कि ये कोई बड़ा फैक्टर नहीं है। गरीबों को पहले भी गाली देते आया है ये लोग, आज भी गाली दे रहे हैं लोग। तो जब गरीबों को गाली देता है तो गरीबों के नेताओं को क्यों नहीं गाली देगा? जो पिछड़े का नेता है, दलितों का नेता है, उन लोगों को गाली क्यों नहीं देगा? तो गाली ही दे रहे हैं। इनके समर्थक तो हत्या कर दे रहे हैं लोग। सुनील चंद्रवंशी की हत्या हो गई अरवल में, और यहाँ बी जे पी वाले लोग जो है चंद्रवंशी ललकार रैली कर रहे हैं। जो हत्या किया वो सब भाजपा के समर्थक लोग हैं। तो ये किनका किनको ललकार रहे थे ये, हैं? इसी तरह से संजय मांझी का जो हाथ काट लिया टेकारी में, वो कौन थे? पढ़ा लिखा नहीं था क्या? वो भी पढ़ा लिखा था। जो राजकुमार मांझी की हत्या कर दिया, वो कौन लोग थे? तो इसलिए हम कह रहे हैं कि ये जो गरीबों के खिलाफ बोल रहे हैं, दरअसल तेजस्वी जी के खिलाफ बोलने का सवाल नहीं है। कौन कितना पढ़ा लिखा है हम उनके अंदर झांकने नहीं जा रहे हैं, हमारी डिग्री कोई नहीं देख रहा है। ज़रूरत पड़ेगा जब चुनाव आता है, हम लोग जो बात है वो हम लोग अपना शपथ पत्र में देते हैं। कम पढ़े लिखे हैं, क्या दिक्कत है? कम पढ़े लिखे ना होना हमारी बेइज्जती है कि सरकार की बेइज्जती है? अगर हम कम पढ़े लिखे हैं तो आज जो गरीब गुरबा लोग कम पढ़ा लिखा है, जो अनपढ़ रह गया है, मुसहर, बींद, गरीब और जातियों के लोग, तो ये सरकार की तौहीनी है कि उनकी तौहीनी है? तो इसलिए हम कह रहे हैं कि खुद ये लोग गरीबों को पहले भी गाली देता था, आज भी गाली देता है, और ये चाहते हैं कि अशिक्षित लोग रहें तभी हम उलूल जुलूल की बातें, गाय गोबर की बातें, हिंदू मुस्लिम की बातें, जातियों की बातें इनको आराम से समझा पाएंगे। समझे ना? ये ये जाहिल नहीं है तो क्या है? कर्नाटक के सिलेबस में इन लोग पढ़ा रहे हैं अंग्रेजी में कि जो सावरकर थे सेलुलर जेल में बंद थे, तो एक जो है बुलबुल जो है रोशनदान से उनके कमरे में आती थी और जो है सावरकर उसी पर सवारी करके आप पूरे जो है भारत का भ्रमण करते थे। ये कोई पढ़ा लिखा बोल सकता है आदमी आज के युग में? कब सावरकर जेल में बंद थे? तो खुद जो जाहिल है उनकी डिग्री चाहे जो हो, भाजपा जाहिलों की एक जमात है और इसीलिए ये लोग पुराने जो गाली देते रहे हैं गरीबों को, कम पढ़े लिखे लोगों को, तो सरकार में है, आपका काम है बिहार की साक्षरता बढ़ाना, गाली देना काम नहीं है। इसलिए हम कह रहे हैं कि ये कोई तेजस्वी जी पर या कोई लोगों पर टिप्पणी नहीं है, इन्हीं के बहाने बिहार के तमाम पिछड़े गरीबों और अल्पसंख्यकों को गाली है ये, तो इनका हिसाब तो होगा। दो हज़ार पच्चीस आने दीजिए, बहुत नज़दीक है।
Prashant किशोर को कैसे देख रहे हैं? दो अक्टूबर को पार्टी बनाने जा रहे हैं और लगातार लालू परिवार और खासकर तेजस्वी यादव पर बरसते रहते हैं।
तो इसी से समझ लीजिए ना, Prashant किशोर जी मोदी पर नहीं बोल रहे हैं। अगर वो पार्टी बनाए हैं तो सत्ता के खिलाफ न बोलेंगे तब न। किसको हटा करके उस सत्ता में कह रहे हैं कि हम बिहार में सत्ता में आना चाहते हैं, किसको हटा करके? माले को, माले सत्ता में है। सत्ता में अगर आपको आना है तो मोदी के खिलाफ आपको बोलते नहीं देख रहे हैं, नीतीश बाबू के खिलाफ बोलते नहीं देख रहे हैं। तो इसे बिहार की जनता मूर्ख है, नहीं समझ रही है कि आप किसके लिए काम कर रहे हैं। आप भाजपा के लिए काम कर रहे हैं, पहले भी आपने काम किया था, आप नारा बनाते थे, चुनाव जिताने का टेंडर लेते थे, खुल करके लेते थे, अब जो है कान थोड़ा उलट करके आप पकड़ रहे हैं। तो बिहार की जनता को मालूम है कि Prashant किशोर जी भाजपा के खिलाफ क्यों नहीं बोल रहे हैं, नीतीश जी के खिलाफ क्यों नहीं बोल रहे हैं, उन्हीं की सत्ता है और कह रहे हैं कि हम बिहार की सत्ता पर राज करना चाहते हैं, तो इनको हटा करके न राज करना है कि तेजस्वी जी को हटा के राज करना है, रामबली यादव के हटा करके राज करना है। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि बिहार के लोग इतना मूर्ख नहीं है Prashant जी, जो आप समझाना चाह रहे हैं। उड़ती चिड़िया को हल्दी लगाने वाला बिहार है और इसलिए आप आइए, रूप बदल करके भाजपा के एजेंट बन करके जो आप आए हैं, तो आइए, समझ में आ जाएगा। दो हज़ार पच्चीस है, पहला बार आप चुनाव में उतर रहे हैं, आइए पता चल जाएगा आपको।
आखिरी सवाल ये रहेगा, दिलीप जायसवाल कह रहे हैं कि जो लोग भी लैंड सर्वे पर सवाल उठा रहे हैं वो नेतागिरी कर रहे हैं, कैसे देख रहे हैं?
ना ना देखिए, नेतागिरी तो जगह की बात है, नेता तो हम लोग हैं। महान जनता ने, घोसी की महान जनता ने, गरीब गुरबों ने मुझे नेता बनाया है और वो गरीब जिनके ज़मीन की लड़ाई हम जीवन भर लड़ते रहे हैं, विधायक आज बने हैं ना, वो गरीब जो गैरमजरुआ ज़मीन पर बसे हुए हैं या हर पैन पोखर के ज़मीन पर बसे हुए हैं, सरकार ने कहा कि कहाँ ज़मीन है, तो हम लोगों ने झंडा गाड़ के गरीबों को बसा करके और सरकार को बता दिया कि ज़मीन क्या है, आप इनको पर्चा दे दीजिए। तो सरकार ने पर्चा दिया नहीं और गांव में जा रहे हैं सर्वे करने की, कागज़ दिखाइए, तो आप दिए हैं कागज़ के दिखावें, कौन कागज़ दिखावें, कौन सा कागज़ दिखावें, पढ़ाई लिखाई में लिखते हैं वो दिखा दें। और अगर हमारे पास कागज़ नहीं है तो आपके पास है कागज़, अंचल में कागज़ है, नकल निकालने जाएंगे तो आपके पास जो रिकॉर्ड रूम है जिला का उसमें कागज़ है। और दूसरी चीज़ है कि कुछ कागज़ हमारे पास है तो लिखा हुआ है कैथी भाषा में, अनुवाद कौन करेगा हिंदी में? आपके पास है आदमी? उर्दू में के जगह लपटुआ उर्दू लिखा हुआ है, कौन अनुवाद करेगा? हम अनुवाद करा के लाएंगे, विश्वास कीजिएगा। तो आपके पास अनुवादक है नहीं, आपके पास रिकॉर्ड है नहीं, हम कागज़ ले आएंगे तो मिलान किससे कीजिएगा? हम अगर कागज़ ले आएंगे, फर्जी ले आएंगे, तब मिलान कैसे कीजिएगा आप? आपके पास कागज़ है? तो हम तो कह रहे हैं कि राजनीति नहीं है, सर्वे बहुत ज़रूरी है बिहार में, लेकिन पूरी तैयारी के साथ। आपके पास कागज़ हो जाए, आपके पास सक्षम अमीन हो जाए, पाँच सात दिन के ट्रेनिंग दे करके नौजवानों को भेजे हैं, कैसे बेचारा ज़मीन नापेगा? तो आपके पास में अनुभवी अमीन हो, आपके पास कागज़ हो, आपके पास अनुवादक हो, और दूसरा चीज़ की जो जहाँ बसे हुए गरीब हैं उनको पर्चा दे दीजिए अगर नहीं है तो, और जिनको पर्चा दिए हैं ज़मीन पर आप कब्जा दिला दीजिए। तो इस तरह के तैयारी आप कर लीजिए, इसके बाद सर्वे कीजिए, इत्मीनान से कीजिए, इतना जल्दीबाजी में ना कीजिए। हम लोग यही बात कर रहे हैं, और नेता तो हम लोग हैं ही, गरीबों ने भेजा ही है, इसी काम के लिए भेजा है। हम वो नेता में से नहीं हैं कि हम जो है जैसे तैसे ज़मीन हड़प करके कोई मेडिकल कॉलेज, कोई इंजीनियरिंग कॉलेज बना के चला रहे हैं, वो नेता में से हम नहीं हैं। हम गरीबों की जो समस्याएं हैं ज़मीन की, उससे जुड़ करके आंदोलन करने वाले, संघर्ष करने वाले हम नेता हैं। इसलिए नेतागिरी हम कर रहे हैं। हम सरकार को अनुभव शेयर कर रहे हैं कि जिस तरह के जल्दीबाजी में आप कर रहे हैं, जो अभी नवादा की घटना घटी, उससे आप सबक लीजिए, तैयारी के साथ आप सर्वे कीजिए।
तो देखिए, तैयारी के साथ सर्वे कीजिए और उन नेताओं में से नहीं है जो मेडिकल कॉलेज बना रहे हैं, सीधे तौर पे कह दिया है। और तेजस्वी यादव के नवी पास और जिस तरीके से दिलीप जायसवाल ने उन्हें महाजाहिल कह दिया, उसके बाद सरगर्मी बढ़ी हुई है। अब देखना होता है कि आगे क्या कुछ होगा। बने रहे हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।